हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सबका इस क्लास में। आज आपको पढ़ाने वाले इस क्लास में हम Our Surroundings Class 3 कक्षा 3 का हमारा परिवेश, जिसमें आज आपको कराना है चैप्टर 4 के बाद जो हाउ मच लर्न है इसको कराना है कि अभी तक आपने ये चैप्टर 4 जो पढ़ लिए हैं 1 2 3 4, इनमें आपने कितना सीखा, तो उससे संबंधित आपको पूछे जाएंगे इसमें क्वेश्चन जो कि आपको करने हैं। तो पहला है write 5 sentence about your family. अपने परिवार के बारे में आप पांच वाक्य, पांच बातें लिखिए। कौन कौन सी पांच बातें लिखनी है? Who are there in your family, आपके परिवार में जो लोग हैं उनके नाम लिख दीजिए आप। जो जो आपके परिवार में है वो इस जगह आपको अपने उनके नाम लिखने हैं। Who is the eldest in your family, eldest means होता है सबसे बड़ा, आपका भाई बहन जो सबसे बड़ा है या जो भी आपके परिवार में है जो उम्र में सबसे बड़ा है, आपको उसका नाम यहाँ पर लिखना है। फाइंड फेस्टिवल आर सेलिब्रेट, देखो फेस्टिवल मीन्स होता है त्यौहार, सेलिब्रेट मीन्स होता है मनाना। हम त्यौहार मनाते हैं, जैसे होली है, दीपावली है, रक्षाबंधन है, ये त्यौहार हम मनाते हैं। तो which festival are celebrated, festivals लिखा हुआ, कौन कौन से त्यौहार आपके यहाँ मनाए जाते हैं, उन त्योहारों के नाम आपको इस जगह मेंशन करने हैं। Which place have you visit, visited with your family, places यानी किन किन जगहों पर आप अपने परिवार के साथ गए हैं, किन किन जगहों को आपने देखा है अच्छे से, तो उनके आपको यहाँ पर नाम लिखने हैं। Who helps you in your study, जब आप पढ़ते हैं तो उसमें आपकी मदद कौन करना, हेल्प माने मदद करना, स्टडी माने अध्ययन में यानी पढ़ाई लिखाई में। आपके घर में जब आप घर में पढ़ते हो, स्कूल का नहीं पूछा गया, यहाँ घर का पूछा गया, जब आप अपने घर में पढ़ते हैं तो आपकी कौन मदद करता है वो आपको यहाँ लिखना है। दूसरा क्वेश्चन है to whom do you go, to whom माने किसके पास, डू यू गो तुम जाते हो, इन द फैमिली मीन्स परिवार में, परिवार में आप किसके पास जाते हैं, कब, ऑन फीलिंग सैड, जब आप दुखी होते हैं तो अपने घर में किसके पास जाते हैं। फील माने अनुभव करना, सैड माने दुखी, यानी थोड़ा मन आपका अच्छा नहीं होता तो आप किसके पास जाते हैं। टू एक्सप्रेस योर फीलिंग्स, अपनी भावनाएं या अपने विचार कहने के लिए जब आप परेशान होते हैं तो घर में किसके पास जाते हैं। To know about the old days, पुराने दिनों के बारे में जानने के लिए यानी पुराने ज़माने के बारे में जानने के लिए घर में आप किसके पास जाते हैं कि कोई हमें पुराने ज़माने की बातें बताए। फॉर प्लेइंग, अगर आप खेलना चाहते हैं तो घर में किसके साथ खेलते हैं, ये यहाँ पर आपको बताना है। थर्ड क्वेश्चन है ट्रू और फॉल्स से संबंधित।
कि neighbouring, neighbours should help one another. देखो नेबर्स मीन्स होते हैं पड़ोसी। क्या पड़ोसियों को एक दूसरे की मदद करनी चाहिए? बिल्कुल करनी चाहिए। Neighbours should celebrate festivals together. क्या पड़ोसियों के साथ त्यौहार मनाने चाहिए? बिल्कुल मनाने चाहिए। We should play together with the children of neighbours. क्या हमें अपने पड़ोसियों के बच्चों के साथ खेलना चाहिए? बिल्कुल खेलना चाहिए, लेकिन झगड़ा नहीं करना चाहिए उनके साथ। Along with your our home we should clean our surroundings also. वो ये कह रहे कि अपने घर के साथ साथ आपको अपने चारों तरफ भी साफ सफाई रखनी चाहिए घर के अलावा। इसका मतलब ये है कि along with your homes, home अपने घर के साथ साथ we should clean our surrounding also. क्या हमें अपने परिवेश को भी जहाँ रहते हैं उस जगह को चारों तरफ भी साफ सुथरा रखना चाहिए? बिल्कुल रखना चाहिए। We should not water the plant. क्या हमें पेड़ों को, यहाँ ये लिखा है we should not water the plant, पेड़ों को पानी नहीं देना चाहिए। नहीं, ये तो गलत है, पेड़ों को पानी देना चाहिए। We should take care of bird and animal. क्या हमें पशु पक्षियों की देखभाल करनी चाहिए? बिल्कुल करनी चाहिए, तो हम पिछले चैप्टर में पढ़ा ही रहे थे। आगे इसमें थोड़ा और है, वो भी देखते हैं। फोर क्वेश्चन नंबर है, write the name of any four trees found in your surrounding. उन चार पेड़ों के नाम लिखो जो जहां आप रहते हैं वहां पाए जाते हैं। तो आप लिख सकते हैं चार पेड़ों के नाम। नीम लिख दीजिएगा, neem tree, peepal tree, mango tree, banyan tree, rosewood tree, निरे लिख सकते हैं आप, केवल चार लिख दीजिएगा। क्वेश्चन फाइव है, find out names of the trees और plant in the following crossword. कोई भी पेड़ पौधे या पेड़ों के नाम आपको इस क्रॉसवर्ड में ढूंढने हैं। तो देखिएगा पहली लाइन में देखिएगा क्या है। पहली लाइन में जो पेड़ है वो दिया गया केवल, और अगला पेड़ दिया गया है हमको इसमें papaya, P A P A Y A, और इसमें दिया गया पूरी लाइन में हैबिस्कस। हैबिस्कस वही लाल पीले फूलों का कड़ैल जो होता है वो हैबिस्कस होता है। और इसमें जो नाम दिया गया वो दिया तुलसी, और इसमें जो नाम दिया गया वो दिया गया रोजवुड, और इस लाइन में जो नाम दिया गया वो दिया गया बैनियन ट्री। बैनियन ट्री होता है बरगद का पेड़। और लास्ट वाली लाइन में जो पेड़ का नाम दिया गया है वो दिया गया बोतल गार्ड, यानी पूरी लाइन में एक पेड़ का नाम लिखा हुआ लौकी, क्योंकि प्लांट और पेड़ दोनों के नाम इन्होंने पूछे। अब देखिएगा एक इधर से एक ही मिल रहा है, M A N G O, mango, और ऊपर से नीचे मेरी समझ से किसी लाइन में कोई पेड़ नहीं मिल रहा। अगर आपको कोई दिखाई दे तो उसको आप क्रॉस कर लेना।
सिक्स क्वेश्चन है, encircle the odd one. Odd one का इन सर्किल माने होता है ऐसे गोले में घेरना, और ऑड वन का मतलब होता है जैसे जो अलग हो, जैसे नीम का पेड़ होता है, मैंगो का पेड़ होता है, ठीक है, और महुआ का भी पेड़ होता है, ठीक है, लेकिन तुलसी का पेड़ नहीं होता। देखो इसमें शायद महुआ का भी पेड़ है इस क्रॉस वर्ड में, इस क्रॉस वर्ड में ये महुआ का पेड़ है। इस प्रकार से आप ध्यान से देखेंगे तो और भी देखेंगे इसमें कहीं। तो ये तो सब पेड़ हैं, लेकिन तुलसी क्या होता है? तुलसी छोटा पौधा होता है। क्या तुलसी के पेड़ पर चढ़ सकते हैं हम लोग, झूला डाल सकते हैं? नहीं डाल सकते, तो वो इसलिए अलग हो गया। हम नीम, आम, ये सब बड़े बड़े पेड़ होते हैं जिन पर हम इनके नीचे बैठते हैं, नीचे खेलते हैं, ऊपर चढ़ते भी हैं पेड़ों पर। अब इसमें देखिए, बोतल गार्ड लौकी होती है, बिटर गार्ड करेला होता है, कुकम्बर खीरा होता है, पंपकिन कद्दू होता है, लेकिन रोज ये तो फूल होता है। तो ये तो देखो सब सब्जियां या फल हैं, लेकिन इसमें गुलाब अलग हो गया। तोता है, स्नेक सांप है, पिजियन कौवा है, और क्रो वो पिजियन कबूतर है, क्रो कौवा है, लेकिन इसमें सांप अलग है। वो सब पक्षी हैं, लेकिन ये पक्षी नहीं होता है। मैंगो आम होता है, गुआवा अमरूद होता है, पीपल और पपाया। ये देखो ये सब फल हैं, लेकिन पीपल पर कोई फल नहीं आता है, आता भी होगा तो हम लोगों के काम का नहीं है। लास्ट ये सेवन क्वेश्चन है, discuss among your friends and write. अपने दोस्तों के साथ आप इस पास पर चर्चा पर चर्चा करिए और लिखिए। How are animal, plant and human beings interdependent. हमने बहुत अच्छे से पूरे चैप्टर में समझा समझा के पढ़ाया कि पेड़ पौधे और जानवर एक दूसरे पर अंतः निर्भर कैसे हैं, वो आपको अपनी चर्चा करनी है। How are birds and animal classified on the basis of their food. भोजन के आधार पर पक्षियों को, जानवरों को आप कैसे विभाजित कर सकते हैं? तो जो पेड़ पौधे खाने वाले होते हैं वो होते हैं हर्बीवोर्स, और जो मांस खाने वाले होते हैं वो होते हैं कार्निवोर्स, और जो दोनों चीज़ों को खाते हैं वो होते हैं ओमनीवोर्स। वो आपको इसमें हमने बताया था। How do we recognise different type of bird and animal. तो विभिन्न प्रकार के पक्षियों को, जानवरों को हम पहचानते कैसे? उनके रंग से, रूप से, उनकी बनावट से, चाल ढाल से, चोंचों से, पंखों से, इन सब चीज़ों से हम उनको पहचानते हैं। अब यहाँ लिखा हुआ लास्ट क्वेश्चन है, draw a picture of animal और बर्ड ऑफ योर चॉइस। अपने जो आपको अच्छा लगे वो किसी जानवर का या किसी पक्षी का आप चित्र बनाइएगा और उसमें कलर भी भरिएगा। ये आपका प्रोजेक्ट वर्क है। तो इस क्लास में हमने आपको हाउ मच लर्न पूरा कंप्लीट सिखा दिया है। आशा करता हूँ आपने सीख पाया होगा। दैट्स ऑल। जय हिंद, जय भारत।